दोस्तों एक confusion है जो कि सभी नए यूटूबर के मन में आता है कि 1000 subscriber, charger house का watch time अगर एक साल के वित्तर अगर हमारे channel पर complete नहीं होता है तो फिर क्या होगा? क्या हमारा channel monetize होगा या फिर नहीं होगा? यह जो सवाल है लगबग सभी नए creator के मन में आता है और जब तो उसका channel monetize न हमारे channel का क्या होगा? क्या हमारे channel monetize होगा या फिर नहीं होगा? तो यह जो सवाल है इसका answer उसको नहीं मिल पाता है लेकिन आज की वीडियो में आपको पूरा प्रोपर तरीके से आपको बताऊंगा कि एक साल के वित्तर देखिए यहां पर 1000 subscriber, charger house का watch time अगर एक साल के वित तो आज की इस वीडियो में आपको सारा चीज आपको पता चल जागा कि आखिर अगर आपके पूरा कुछ भी एकर नहीं होता है तो फिर क्या होगा? आपका channel monetize होगा फिर नहीं होगा और इतना मैं आपको एक चीब बताता हूँ कि आप अपने channel को यहां पर देखिए आप आपको मिलता है एक साल का टाइम है अपने channel को monetize करने के लिए एक साल का टाइम मिलता है लेकिन आपको इतना बताता हूँ कि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप अपने channel को 10 साल तक monetize कर सकते हो तो 10 साल में आप अपना channel को monetize कर सकते हो ठीक है अपना channel को अपना च खतम हो जाएगा और आप उन्हें चैनल को 10 साल तक मोनोटाइज कर सकतो जब चाहो तब मोनोटाइज कर सकतो लेगिन चलिए मैं आपको इस वीडियोस में आपको पूरे एक्जामपल के साथ समझाने वाला हूं यहां पर देखिए पूरा प्रूप के साथ दिखाने वाला हू और किस पकार से आपको सब्सकाबर वाल स्टेम कमप्रीट करना होता है अब सो यहां पर देखिए आपने यूटूब चैनल बनाया नया यूटूब चैनल बनाया यहाँ पर देखिए आप तारीक चारवा मेना 2023 को अपने चैनल बनाया तो इसका एक साल कब हो रहा है एक साल हो रहा है यहाँ पर देखिए पूरा इसका एक साल हो रहा है कब आठ तारीक जीरो चार दो हजार 24 को आपका एक साल पूरा हो रहा है लेकिन आप लोग का जो सवाल होता है कि हमारा जखिए एक साल अगर इसके भीतर अगर अपने चैनल जैसे कि आपने स्टार्ट किया इस तारी को ठीक है स्टार्ट अपने इस तारी को किया लेकिन इंड आपके हिसाब से यह होता है अनि कि इसके बाद आप मोनटाइज नहीं कर सकते हो आपका क्या हो रहा है कि 2023 को आपने बनाए चारवा मेना आठ तारीक को तो आठ तारीक चारवा मेना दोजर 24 को आपका एक साल पूरा हो रहा है आपके नजर से ठीक है तो आपको लगता ह इस धी बीच में हमको चैनल अपना मोनेटाइज करना होग सबनार करें तो अगर इस देट से कर ज़्यादा हो जाए जैसे कि आपको यहां पर जो दिखाया यह वाला आपको दिख रहा है इसे ज्युद याधा हो जाए तो फिर क्या होगा यह来ँ से दिन दना डिया,थ एक साल तो अपने चीज लियर कर देने वाला हो और आप को इतना नहीं को निए को वाए सकते हैं, اे तो यहां पर कियों की चानवा का मठीरा मंध जो कि Lastऻ में बढ़ जाता था इस डेट में आपका इस देट में आपका 영गी आपका कम्प्रिंट कफ वह रहा है आपका कंप्रीव हो हुअ नौ तारिक को मैना दोडि दोड़ो को माझनले चैंड है जो आक यहां तो आपने चैनल तो बनाया था आठ तारिक शारवा मेनजर 2023 को लेकिन अब यूट्वब इस तारीक को आपने जो चैनल बनाया था तो YouTube इसको भूल जाएगा अब आपको counting कब से करेगा यहाँ पर देखिए आपका 6 मेना लगवग ज्यादा हो रहा न तो यहाँ पर भी वो 6 मेना बढ़ाएगा यहाँ पर क्या करेगा 9 तारीक 10 मेना 2023 को यहाँ पर देखिए इस डेट से आपका गिंती स्टार्ट होगा क्या समझे आप लोग यहाँ पर देखिए 6 मेना ज्यादा हो रहा है तो पिछला यहाँ पर चैनल आपने बनाया भले 10 साल पहले है 8 साल पहले है 6 मेना पहले है लेगिन YouTube क्या करेगा काउंटिंग कब करेगा जब आप अपने चैनल पर कंप्लीट कर रहे हो जैसे कि इस टाइम में अपने चैनल पर सब्सक्राबर वाश्टेम पूरा कर लिए हो तो अब से YouTube एक साल पिछला दिन में जाएगा जब आप रिव्यू के लिए भेजेंगा अपलाई के लिए तो तब से YouTube एक साल पिछला दिन जाएगा तो एक साल पिछला दिन आपको क्या हो रहा है यहाँ पर आपने इस डेट को दे रहा है वह रिव्यू के लिए भेज रहे हो तो यूटूब क्या करेगा पिछला एक साल जाएगा और पिछला एक साल क्या हो रहा है नौ तारिक दसवा में जो यहाँ से यहां से इसके बीच में जो आपका सब्सक्राबर वाश्टेम कम्प्रिट हु यहां पर जैसे कि चारवा मेंना चल रहा है तो यहां पर दसवा मेंना से काउंटिंग हो रहा है अब आपका पांचवा मेंना कोई अगर कुछ वाश्टेम मिला था कुछ सब्सक्राबर मिला था अगर सातवा मेंना कुछ वाश्टेम मिला था कुछ मिला था आपको तो यह यह वाला फिर यूटूब काउंट नहीं करेगा यह वाला फिर यूटूब बोल जाएगा उसे काउंट नहीं करेगा यह जो आपको पांचवा महना मिल रहा है यह काउंटिंग नहीं करेगा अब दसवा महना के बाद से काउंट करेगा क्यों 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 कि आप यहां पर दस जैसे यहां पर असलियत में काम किसे करता है वो चीज आपको अची तरह समझने होगा अब देखिए माल लिजे आपका सवाल है जैसे कि यहां पर मैं आठ तारीक चारवा मेहना 2023 मैंने लिखा था इस पका से 2023 ठीक है तो यहां से आपका हो रहा था कब कंप्लीट हो रहा था आपका कंप्लीट हो रहा था यहां पर आपका हो रहा था आठ तारीक चारवा मेहना दो हजार चोपीस को ठीक है लेकिन आपको मैंने क्या बताया मान लिजए नौ तारिक दसवा मेना और दो हजार चोपीस को आपका चैनल पर मतलब सब्सक्काबर वाइस टाम दोनों कम्प्लीट हो रहा है तो मैंने आपको बताया है बस इसके एक साल पूरान है आपका काउंटिंग इस्टार्ट करेगा नौ तारिक दसवा मेना दो हजार तारिक से बीच में अब एक साल इसके भीतर देखे आज आपने चैनल जैसे कि देखिए आज आप जैसे कि यहां पर होता है एक दो तीन चार पांच जैसे कि यहां पर देखिए आज जब आप अपने चैनल को अपलाई करते हो सिस दब से, पिछला एक साल पूराने आपके बदो पूराने जैसे की आप देखिये यहां पर इस जगह पर मान लिजए आपका क्या हो रहा है कि 27 तारिक को साथ आई स्थैरीक को ne當ya LOOK अब जाइन kalian वाला में भी जो सब्सक्राइब मिला था इससे काउंट नहीं करेगा इसको भी काउंट नहीं करेगा अब काउंट किसे करेगा यहां पर आप मोनोडेरेशन के लिए कब भेज रहे हो 27 तारीग तिनुवा मेना 2026 को तो आप क्या करेगा पिछला एक साल में जाएगा पिछला 25 तो आप क्या समझे यहां पर देखिए चैनल तो आपने काफी टाइम पहले बनाया है 2023 को भी बनाया है 24 मेना 2028 मतलब 8 तारीग चैनल को लेकिन देखो आपने इस टाइम में भी इम्प्रिट नहीं कर पाया अभी भी कम्प्रिट नहीं कर पाया आनिकि इतना टाइम होगा आपका complete काव हुआ है 2026 में हुआ है तीन वा मैना 27 तारीक को तो अब क्या करेगा जब अपने चैनल को apply के लिए भेज रहे हो तब से पुराने एक साल में जाएगा और इसी के बीच में यहाँ पर देखिए 27 तारीक 23 मैना 27 तारीक 23 मैना 26 अन्य कि इसी के बीच में इसके काउंट हँ जोगा भले आपके चैनलाııब 10,000 सबस्काबरः लेकिन इगर य نے लेकर उन्य को मिला्य इस युडड में फूल यह जाता है पहले रिफ्चा सूरू कोई दिक्कत हो जाएम सब्सक्राइबर आपका लुगन स्वह मिलता है k pathways कई सब्सक्राइबर सूदर् में मिल पर देखेल और ये वाला डेट सब्सक्राइए तर्सक्राइब बिप्नियों मैंने पर पर चड़ने आप डिशेयर है य선 और गी। 6 साल 15 साल पहले या फिर 1 साल पहले उससे मतलब नहीं होता है आप जब apply करते हो तो इस से पिछला एक साल में जाएगा यूट्यूब एक साल पिछला क्या हो रहा है 29 टारिक बाश्वा मेंदा twenty hour 27 यह हो रहा है पिछला एक साल अब इसके इसके बीच में आपका 4,000 House का Wyche Time complete होना चाहिए और 1,000 subscriber आपके चैनल में होना चाहिए Subscriber आपने पहले भी 1,000 complete कर लिया कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मानलिज्ये यहाँ पर इससे पहले जो आपको वाइस टाइम मिला है मान लिए अगर आपको कुछ वाइश टारीम मिला होगा जिसे कि 29 तरीक यहां पर काउंटिंग लिया जा रहा है हो सकता है आपको पहले भी मिला होगा जैसे कि आपका 27 तरीको 27 तरीको 27 को मिला होगा ठीक है इनसे दो दिन पहले अब इनसे दो दिन पहले जो आपको वाइश तो आप यहां पर क्लियर क्या समझें कि जब अपने चैनल को आप रिव्यू के लिए भेज रहे हो तो तब से पुराने एक साल के वित्तर आपका चार्ज रहाउस का वस्टेम होना चाहिए और सब्सक्राबर अगर आप चैनल को आप यह सब्सक्राबर होने चाहिए और आपने सिर्श कोव्यश्ण के सब्सक्राइबार 8 आज अपने चैनल मोनोटाइज करो, दोजर पचिस में करो, आपका सब्सक्राबर ये काउंट हो जाएगा, लेकिन जो आपका वाइस टाइम होता है, ये काउंट आपको हमेशा नहीं होगा, आपका पिछले वाला ड्रॉप होगा, ठीक है, अगर मानलेजे दोजर अथाइस को आप जैसे की यहाँ पर भेज रहे हो, दोजर अथाइस को आप चैनल मोनोटाइज करने के लिए बेज रहे हो, चाहे आपने दोजर ताइस को हड़ जाएगा, दोजर जाएगा, दोजर शबीस वला हड़ जाएगा, वाश्ट टैम, ड्रॉप हो जाएगा, निकि वो यहां पर देखिए पांच तारीक चारवा मेना दोजार अठाइस से दोजार अठाइस इसके और इसके बीच में आपका चारजर हाउस को वाइस टेम होना चाहिए तो आपका चैनल में उटाई जोगा है भले आपके चैनल में 10,000 घंटा हो जाए टोटल 15,000 हो जाए लेकिन इ इक साल मिलाकर अपके चैनल मेर आठट का मओस टेम कप्राइब तो तब से पिछले एक साल के वितर आपके चैनल में इसी आपका चारजर हाउस टेम होना चाहिए अगर माल जे इस से पहले भी हुआ है जब चैनल माल ने अपने इस डेट में स्टार्ट किया था लेकिन इधर जो आपका watch time कंप्रीट हुआ है ये watch time अपका count नहीं होगा आपका count होगा इसी के बीच में तो दोस्तों कर आप समझ चुगे हो कि एक जास असकाबर चार्जर हो उसको watch time किस पहका से YouTube count करता है तो इस वीडियो को like कर देना और चैनल पर नए हो subscribe कर देना और इसी process से count होता है अगर आप चाहो तो 10 साल में, 15 साल में, 20 साल में तो तब से पुराने एक साल के भीत्तर आपके वीडियो में चार्जर हो उसको watch time होना चाहिए और यह जास असकाबर आपके चैनल पर उस टाइम में, present time में होना चाहिए आपका चैनल में उठाई हो जाएगा कभी भी कर सकते हो आज करो, 10 साल बाद करो, 20 साल बाद करो, इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा बस जब अपने चैनल को में टाइनेशन के लिए भीज रहे हो तब से पुराने एक साल के भीत्तर आपका सब्सक्राबर watch time होना चाहिए सब्सक्राबर तो आपको पुराना भी चल जाएगा लेकिन watch time आपके इसके वित्तर में होना चाहिए और इससे पहले अगर आपका कुछ watch time हुआ है तो इससे count नहीं करेगा यह आपका हट गया यानि कि समझो यह drop हो गया इसको भूल जाओ बस इसके बीच में अगर आपको पूरा हो रहा है तो आप यहाँ पर review के लिए भेज रहे हो लेकिन मानलेजिए अगर आपका इसके बीच में 2000 हुआ है और पहले भी 2000 हुआ था तो यह count अपका नहीं होगा आपका counting हुआ इतने के वित्तर में होना चाहिए और नहीं हो रहा है तो फिर आगे date अगर आपका बढ़ रहा है तो फिर तब से आपका पिछले एक साल के वित्तर होना चाहिए और इसी process से काम करता है और आप अपने channel को कभी भी monetize कर सकते हो